डेंगू बुखार को जांचें किस तरह से, इसकी कितने प्रकार की जांच होती हैं। तो एक्चुअल में जांचें भी जो हैं वो अलग अलग समय पे अलग अलग तरह की जांचें होती हैं और उसी के आधार पे हम इस बीमारी को ठीक से डायग्नोस कर पाते हैं। शुरुआती दिनों में पहले सात दिनों में जो है वो एंटीजन टेस्ट किए जाते हैं। एक टेस्ट होता है जिसको N A double T NAT test के नाम से भी जाना जाता है। तो इससे वायरस की मौजूदगी पता लग जाती है शरीर के अंदर। अगर ये पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये मान के चला जाए कि डेंगू बुखार है, लेकिन अगर ये नेगेटिव है तो हो सकता है कि हमने सात दिन या उससे ज़्यादा दिनों के बाद किया गया हो, तो ये ना माना जाए कि हाँ कोई डेंगू बुखार नहीं था या जो टाइप ऑफ बुखार था वो डेंगू नहीं था, उसके लिए फिर हमें दूसरी जांचें करनी पड़ती हैं। इसके अलावा एक दूसरा टेस्ट होता है जिसको NS1 के नाम से जाना जाता है। ये एंटीजन टेस्ट है। NS1 से भी ये पता लग जाता है कि शरीर के अंदर वायरस का एंटीजन है। अगर वायरस का एंटीजन मौजूद है तो इसका मतलब बीमारी है, और ये भी पहले सात दिनों के अंदर अंदर ही पॉजिटिव आता है। हो सकता है सात दिनों के बाद NS1 test भी निगेटिव आ जाए। अब उसके आगे क्या टेस्ट पॉजिटिव आते हैं, तो फिर हम इसका सीरोलॉजी टेस्ट करते हैं। सीरोलॉजी टेस्ट में जो दो तरह के एंटीबॉडीज़ होते हैं, एक IgM antibody होता है और एक IgG antibody होता है। तो इन दोनों एंटीबॉडीज़ को लेवल को देखा जाता है। अब उसको देखना तरीका यह है कि जो IgM antibodies हैं वो पहले बनना शुरू होता है। बीमारी के पाँचवें, चौथे, पाँचवें दिन ये एंटीबॉडीज़ बनना शुरू होते हैं और करीब एक हफ्ते तक एक अच्छा खासा लेवल IgM antibodies का मरीज़ के शरीर के अंदर रहता है। ये कई हफ्तों तक भी रह सकते हैं, लेकिन जनरली ये हफ्ता पंद्रह दिन तक IgM का लेवल हाई रहता है मरीज़ के अंदर। लेकिन अगर IgM negative है तो ये ना मान के चला जाए कि मरीज़ को डेंगू बुखार नहीं था, हो सकता है हमने जांच बाद में की हो, तो उसके लिए जो IgG level है वो हमें बता देते हैं कि मरीज़ को डेंगू बुखार हुआ था, क्योंकि जो IG क्योंकि जो IgG antibodies हैं ये हफ्ते भर के बाद बनना शुरू होते हैं और ये लॉन्ग लाइफ भी मरीज़ के शरीर में रह सकते हैं। ये लॉन्ग लास्टिंग एंटीबॉडीज़ होते हैं जो आगे मरीज़ को इस तरह की स्ट्रेन की बीमारी से लड़ने के लिए तैयार करते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लोगों को शेयर करें, दोस्तों को शेयर करें, सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जानकारी मिले और इसका वो लाभ उठा सके। और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें सो that आपको सारे मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। धन्यवाद।